हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ये बहुत सुंदर सिंपल और ब्यूटीफुल dupatta का डिज़ाइन। इसको बनाने के लिए जो मटेरियल चाहिए ये आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। बूटियों की प्लेसमेंट दुपट्टे पे कैसे होगी ये मैं आपको एक पेपर की हेल्प से बता रही हूँ। ये मैंने पेपर लिया है और इसको मैंने हाफ में फोल्ड कर लिया है। अब ये जो दो पॉइंट्स मैं मार्क कर रही हूँ, इन दोनों पॉइंट्स को हम जोड़ेंगे और ये देखिए ये बन गया हमारा सेंटर पॉइंट। अब इस सेंटर पॉइंट से हमने दोनों तरफ दो दो पॉइंट्स लगाने हैं। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे मैंने कैसे लगाए हैं। ये पॉइंट्स आपने अंदाजे से ऐसे लगाने हैं कि इनके बीच का जो डिस्टेंस है ये बराबर हो। अब ये जो मेरे दो पॉइंट्स हैं इनके सेंटर में मैं रखूँगी और नीचे पॉइंट्स लगा दूँगी। कलर ले लीजिए, कुछ भी एक चीज़ ले लीजिए ताकि आपकी जो लेंथ रहे वो बराबर रहे। ये फ्लावर मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ। बहुत ही इजी फ्लावर है, बहुत ही सिंपल फ्लावर है। हम सब लोग बहुत आराम से इसको बना सकते हैं, बहुत बेसिक फ्लावर है। अब आप देख सकते हैं कि मैंने ये डिज़ाइन दुपट्टे पर कैसे पॉइंट किए थे। ये पूरा dupatta है, इसको मैंने हाफ में फोल्ड कर लिया, एक पॉइंट को दूसरे पॉइंट से हमने मिला दिया। ये देखिए कैसे ये मेरा सेंटर पॉइंट आ गया। अब मैंने वन बाय थर्ड एवरेज, मतलब एवरेज हिस्से में one third one third point करके इसको मैंने पेंसिल से मार्किंग कर दी, ऊपर भी और नीचे की साइड पे भी। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं कलरिंग। मैंने लिया है पानी और एट नंबर का ब्रश, और जो शेप मैंने आपको बनाकर दिखाई थी वो मैं सिंपली अपने पानी और ब्रश की हेल्प से बना रही हूँ। पानी हमने इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही रखना है, बहुत कम नहीं रखना है, अदरवाइज़ कलर की मिक्सिंग नहीं होगी। अब हम लेंगे पिंक कलर और यही एट नंबर का ब्रश, और देखिए मैंने कैसे बॉर्डर के अंदर कलर लगाया है और बस उसको सिंपली हमने अंदर फिल कर देना है। इसको पूरा मिक्स नहीं करना है, पानी को अपना काम करने देंगे और दोनों साइड पर हम जैसे हमने ड्रॉ किया था एग्जैक्टली उसी स्टाइल से हम शेप दे देंगे। पानी थोड़ा सा फैल जाता है तो आप पूरे पानी के अंदर कलर को नहीं करेंगे, अदरवाइज़ फ्लावर का साइज़ बहुत बड़ा हो जाएगा। अब हम लेंगे क्रिम्जन रेड कलर और नीचे की साइड से हम उसकी थोड़ी सी इसके अंदर शेडिंग दे देंगे। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं मैं शेडिंग कैसे दे रही हूँ। अब हमने लेना है सिंपल गोल्डन कलर और उसको हमने अपने इस फ्लावर के अंदर बस ब्लश करना है। ध्यान रखिएगा कि इसकी लाइंस ना रहें, ये कलर के अंदर हल्का हल्का सा ब्लश होना चाहिए। और ड्रायर की हेल्प से हम इस फ्लावर को सुखा देंगे। अब हमने लिया है सैप ग्रीन कलर। मैं सैप ग्रीन कलर की हेल्प से दो छोटे छोटे से लीव्स बना रही हूँ, आप देख सकते हैं। मैंने इसी ब्रश की हेल्प से अपनी स्टेम बना ली है, लेकिन आप लोग अपने लिए ज़ीरो या ट्रिपल ज़ीरो नंबर का ब्रश यूज़ करिएगा स्टेम बनाने के लिए। मैंने ये फ्री हैंड बनाया है, पर आप लोग चाहें तो थोड़ी सी ड्राइंग बना सकते हैं with the help of chalk, क्योंकि वो आराम से निकल जाता है वॉश करने से। अब हम लेंगे पानी और वो इस एट नंबर का जो मेरा ब्रश है इसमें मैंने पानी डाला है और सैप ग्रीन कलर की हेल्प से मैंने लीफ को शेप दे दी है। इसको भी मैं ड्रायर की हेल्प से थोड़ा सा सुखा लूँगी।
सुखाने के बाद मैं फिर से थोड़ा सा सैप ग्रीन कलर लेके उसके ऊपर हल्की सी शेडिंग दे दूँगी। अब हम लेंगे ब्लैक कलर। मैंने यही ब्रश से कर दिया है। आप अपना ज़ीरो ट्रिपल ज़ीरो का ब्रश लेंगे और उसकी हेल्प से ऐसे पतला सा इसको बॉर्डर दे देंगे। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि मैंने कैसे ब्लैक कलर से अपने फ्लावर के ऊपर एक बॉर्डर दे दिया है। फ्लावर के ऊपर भी बॉर्डर देना है और नीचे हमने अपने लीफ के ऊपर भी बॉर्डर देना है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ। आपके दुपट्टे के जब सेंटर वाले फ्लावर्स बन जाएंगे, जो हमने स्टार्टिंग में पॉइंट लगाया था मिडल वाले, उसके बाद आप क्या करेंगे, दो फ्लावर्स के बीच का जो सेंटर रहेगा उसके अंदर हम एक पेन रखेंगे। मैंने पेन के साइज़ का ही एवरेज गैप रखा था, इन दोनों के बीच में सेंटर लिया और ये मैंने पॉइंट मार्क कर लिया।
तो एग्जैक्टली सेम तरीके से आप अपने सारे पॉइंट्स लगा लेंगे।
सारे पॉइंट्स के ऊपर हम अपने फ्लावर्स बना लेंगे। दुपट्टे को प्रेस करने के लिए आप इसके ऊपर कुछ चादर रख लें, अदरवाइज़ दुपट्टे के जलने का डर रहता है। हमारा dupatta बनने के बाद कुछ ऐसा दिखाई देगा, आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अगर आपको मेरा ये आइडिया अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।